शेखर जी का ये बयान बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। समाजवादी चिंतक चंद्रशेखर जी सदियों में एक पैदा होते हैं। चंद्रशेखर जी ने प्रधानमंत्री के पद की कुर्सी को ठोकर मार दी, लेकिन अपने उसूलों और सिद्धांतों से कभी समझौता नहीं किया। और नीरज शेखर जी एक बंगले के लिए उन्हीं ठोकरों उन्हीं कदमों में जा गिर पड़े। तो नीरज शेखर जी को कम से कम इतना ध्यान रखना चाहिए कि पुत्र किसके हैं। क्या प्रधानमंत्री जी ने, आप एक बाइट दिखा दीजिए चंद्रशेखर जी का, जहां उन्होंने किसी जात विशेष पर कभी कोई कमेंट किया हो, टिप्पणी किया हो। चंद्रशेखर जी समाजवादी थे, नीरज शेखर अवसरवादी हैं। लाभ हुआ। अखिलेश यादव पर उंगली उठाने से पहले नीरज शेखर जी को समझना चाहिए कि पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चंद्रशेखर जी ने उनको ग्राम प्रधान लायक भी नहीं समझा, तो जब उनका स्वर्गवास हुआ तो सड़क पर थे। और मेरे कहने पर, और ये बातें ऑन the record इसलिए बोल रहा हूँ कि नीरज शेखर जी का ऑन the record कार्यकर्ता सम्मेलन में अभी जाएंगे तो उसका वीडियो मिलेगा। उन्होंने स्वीकारा था कि Rajiv Rai मुझे ले आकर अखिलेश यादव से मिलवाए और यहाँ तक पहुँचाए। तो चंद्रशेखर जी ने ग्राम प्रधान लायक भी नहीं समझा, उनको सड़क से उठाकर अखिलेश यादव नेताजी ने अगर सांसद में पहुंचा दिया, एक बार नहीं दो बार नहीं, हारने के बाद सांसद बना दिया। और इस बार भी उनको बार बार आश्वासन दिया जा रहा था कि चूंकि किसी सीटिंग एम एल सी और Rajya Sabha को नहीं लड़ाया जा रहा और अभी आपका कार्यकाल है, अगर आप लड़ेंगे, जीतेंगे, हारेंगे तो हमारी एक सीट चली जाएगी, तो आप रहिए, अगली बार आपको नॉमिनेट कर दिया जाएगा। उनकी चिंता थी कि हमारा बंगला खाली हो जाएगा। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने मेरे सामने ये भी कहा था कि मैं आपको एक बंगला भी दे दूंगा, लेकिन जब सरकारी बंगला और सरकारी गनर की आदत हो तो भूल गए कि चंद्रशेखर जी के पुत्र ने, मैं बताया ना, प्रधानमंत्री पद को ठोकर मार देना कितने लोगों हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं, और एक बंगले के लिए उन्हीं ठोकरों में उन्हीं कदमों में जा गिर पड़े। ये।